नमस्कार, मैं हूं आयुष कुमार और आप सभी का स्वागत है TV forty five के इस खास पेशकश में। कोयला चोरी की खबरें अब आम हो गई हैं। कोयला चोरी के बारे में अगर कोई सुनता है तो यह कहता है कि यह धनबाद में कुछ नया नहीं है। नया क्या है इसके बारे में आज हम आपको बताएंगे। नया है कोल लिंकेज घोटाला। यह घोटाला इतना बड़ा है कि अगर इसे हम कहें कि देश के सबसे बड़े घोटालों में से ये एक है तो ये कोई आश्चर्यचकित करने वाली बात नहीं होगी। हमने पिछले एपिसोड में कोल लिंकेज घोटाले से जुड़ी जब खबरें दिखाई थी तो हमने आगाह किया था कि कौन कौन इसमें शामिल है, ये घोटाला कैसे किया जाता है, सब हम बता रहे थे और कोल लिंकेज होता क्या है। इसमें ना सिर्फ कोई एक सिंडिकेट शामिल है बल्कि बड़े बड़े अधिकारी और यहां तक कि कई जनप्रतिनिधि भी शामिल हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ अधिकारी और जनप्रतिनिधि शामिल हैं, पुलिस की मिली भगत है, सी I S F की मिली भगत है। पहले देख लेते हैं कि हमने पिछले एपिसोड में कैसे सभी को आगाह किया था। कोयला कोयला और कोयला चोरी को लेकर हम तमाम बातें करते रहते हैं। कई तरह के घोटाले हमने आपको दिखाए, कई तरह के चोरियां हमने आपको दिखाई, लेकिन आज जो हम लेकर आए हैं, आज जो खुलासा हम करने जा रहे हैं, ये सुनकर, ये देखकर आप दांतों तले उंगली दबा लेंगे। क्यों? क्योंकि ये देश का सबसे बड़ा घोटाला में से एक है। घोटाला है कोयला linkage से जुड़ा, यानी कोल लिंकेज घोटाला। जिन linkage भट्ठों को कोयला मुहैया कराया जा रहा है वे सारे भट्ठे गोविंदपुर, बोकारो, रामगढ़ और पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर और पहाड़ी गोड़ा के पते पर आवंटित है। एरिया नंबर एक और एरिया नंबर दो में हो रहा है खेल। सबसे पहले जानते हैं इनमें कौन कौन कोयलेरी आता है। एरिया नंबर एक मुराईडी शताब्दी फुलाराटांड। एरिया नंबर दो नटखरकी बेनीडी जमुनिया। बनती है कि काले खेल को रोका जाए। रोम कोल यानी कि R O M coal running of mines के do do होता है डिलीवरी ऑर्डर में फुल स्टीम कोयला आखिर लोड कैसे होता है जबकि स्टीम का डीओ होता ही नहीं है। हम सवाल पूछते हैं, TV forty five ये सवाल पूछता है कि क्या जिनकी जिम्मेदारी थी कि आखिरकार इस पर रोक लगाया जाए, वो क्यों नहीं कर रहे हैं ये काम? इस खेल में कोयला भवन की भी संलिप्तता है, क्योंकि क्या उनकी जिम्मेदारी नहीं है कि जो गाड़ी linkage के डी ओ पर लगती है उस गाड़ी में जी पी आर एस लगवाया जाए ताकि यह देखा जा सके कि गाड़ी अपने गंतव्य जा रही है या कहीं और। दूसरा सवाल TV45 पूछता है कि कोयलरी से जब गाड़ी निकलती है तो उसे गंतव्य स्थान तक पहुंचने के लिए ई वे बिल जारी किया जाता है। इस बिल की समय सीमा निर्धारित रहती है या नहीं? क्या यह जांच करने की जिम्मेदारी नहीं है कि निर्धारित समय सीमा में वह गाड़ी वहां पहुंची या नहीं? भला ये क्यों जांच कराएंगे? TV45 की जांच में यह पता चला कि जिस गाड़ी को गोविंदपुर, रामगढ़, दुर्गापुर या बोकारो जाना था वो सारी गाड़ियां कहीं और पहुंच गई। कहीं और मतलब कहां? डिहरी कोयला मंडी, बनारस कोयला मंडी और बिहार यू पी के कई भट्टों में अवैध तरीके से कोयला खपाया जा रहा है। ये सारा खेल एरिया नंबर वन और एरिया नंबर दो। पिछले एपिसोड का क्लिप हमने आपको दिखाया ताकि आप समझ सके कि यह घोटाला आखिरकार हो कैसे रहा है, यह घोटाला में चल क्या रहा है। लेकिन एक बार फिर से हम आपको बताना चाहते हैं कि कोल linkage आखिरकार होता क्या है। दरअसल छोटे उद्योग और रोजगार को बढ़ावा देने के लिए सरकार सब्सिडी दर पर linkage भट्टों को कोयला मुहैया कराती है, यानी बाजार से काफी कम कीमत पर, ताकि हार्ड कोक, सॉफ्ट कोक और पोड़ा बनाकर मार्केट में बेचा जा सके। इससे लोगों को रोजगार में भी लाभ मिलेगा और उद्योगों को भी बढ़ावा मिलेगा। हमने आपको वादा किया था कि अगली एपिसोड में जब हम लौटेंगे तो हम कुछ linkage भट्टों का खुलासा करेंगे। पहले तो आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ग्राफिक्स के माध्यम से हम आपको समझा रहे हैं कि linkage आखिरकार होता क्या है। देखिए टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि रोजगार को बढ़ावा देने के लिए और उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए सब्सिडी दर पर कोयला मुहैया कराया जा सकता है जाता है। linkage कोल linkage के बारे में हम आपको बता रहे हैं। एरिया वन और एरिया टू के कुछ linkage भट्टों का हम खुलासा करेंगे। हमने आपको पिछले में ही वादा किया था, पिछले एपिसोड में ही। आइए एरिया वन और एरिया टू के कुछ linkage भट्टों के नाम का आज हम खुलासा करने जा रहे हैं। सबसे पहले बताते हैं कुछ linkage भट्टों के नाम। Karn carbon company private limited, Alka Ispat private limited, Pioneer carbonisation private limited, P D K J commerce co private limited. ये सारी कंपनियां हैं, इनको linkage कोयला भट्ट मुहैया कराया जाता है। इन सभी कंपनियों को linkage आवंटित है। आप अपने टीवी स्क्रीन पर देखें और हमने आपको नाम बताए थे। लेकिन कुछ लोगों की मिली भगत से ये कोयला अपने भट्टों की बजाय कहीं और बेचे जा रहे हैं, वो भी बिल्कुल अवैध तरीके से। जिनकी मिली भगत से ये धंधा linkage भट्टों के मालिक खेल कर रहे हैं वो है लोडिंग बाबू, वो है प्रोजेक्ट मैनेजर, लोडिंग बाबू, प्रोजेक्ट मैनेजर, इन सभी की मिलीभगत है इस घोटाले में। और कई नाम है, हम आपको धीरे धीरे बता रहे हैं। तीसरा है कांटा बाबू, जिनकी जिम्मेदारी ये होती है कि वजन सही है या नहीं और कांटा पे यह ध्यान रखना कि कहां सब कुछ जा रहा है। चौथे हैं जनरल मैनेजर। सबको लगता होगा कि छोटे अधिकारी ही इसमें शामिल नहीं, बड़े अधिकारियों की भी उतनी ही संलिप्तता है। सरकार ने इन्हें linkage उपलब्ध कराया है, लेकिन सभी नियमों को ताक पर रखकर कोयले को अवैध तरीके से बाजार में बेचा जा रहा है। और इस पर और भी चर्चा करने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी विकास लगातार बने हुए हैं। विकास, कोल लिंकेज घोटाला जो है इसका परत दर परत जो इतिहास है वो सामने आता नजर आ रहा है। ये कोयले का खेल चल कैसे रहा है ये सामने नजर आ रहा है और कई लोगों की संलिप्तता है। पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि कुछ कंपनियां हैं जिनके नामों का आज हम खुलासा कर रहे हैं। linkage भट्टों के नाम है Karn carbon company private limited, दूसरी कंपनी है अलका इस्पात प्राइवेट लिमिटेड, तीसरी कंपनी है पायनियर कार्बोनाइजेशन प्राइवेट लिमिटेड और P D K J commerce co private limited. मतलब ये चारे चारों कंपनियां जिनको linkage मुहैया कराई जा रही है, लेकिन ये कोयले का अवैध खेल कर रहे हैं। क्या है जानकारी आपके पास विकास?
आयुष, सबसे पहले हम बता दें आपको कि देखिए सर, रोजगार, छोटे उद्योग और रोजगार को बढ़ावा देने के लिए सरकार जो है सब्सिडी दर पे linkage कंपनियों को भट्ठे को कोयला मुहैया कराती है, ताकि यानी कि इस कोयले को जो है कि सॉफ्ट कह सकते कोक या फिर हार्ड कोक या फिर फोड़ा के रूप में इसको बदल करके दूसरे जगह पे इसको बेचा जा सके। और ये सब्सिडी दर पे इसलिए इनको दिया जाता है ताकि बाजार के कम कीमतों से इसलिए दिया जाता है ताकि रोजगार को एक बढ़ावा मिले और उद्योग को भी एक अलग मुकाम तक लिया जा सके। लेकिन ये लोग, ये जो चार कंपनियां जिसका नाम आप लोगों ने आपने बताया आयुष, हम बता दें पहले कि देखिए कि ये जो चार कंपनियां Karn carbon company private limited, Aska Ispat private limited, Pioneer carbonisation private limited, P K J commerce and private limited, ये चारों कंपनियां जो है ये अपने नाम पर वहां कोयला तो लेते हैं, लेकिन वो कोयला जहां भेजना रहता है ये वहां ना भेज करके दूसरे जगह भेज देते हैं। देखिए एक्चुअल क्या होता है आयुष बता देते हैं, जहां पर ये linkage का खेल चलता है ये चार लोगों का बड़ा अहम रोल होता है। लोडिंग बाबू हो, काटा बाबू हो, या फिर जनरल मैनेजर हो या प्रोजेक्ट मैनेजर, ये सभी का अलग अलग काम बटा हुआ है। लोडिंग बाबू का काम है कि लोडिंग ठीक से करवाना, काटा बाबू का काम है कि कांटा वजन ठीक से करवाना, प्रोजेक्ट मैनेजर और प्रोजेक्ट मैनेजर और जनरल मैनेजर मैनेजर का काम रहता है कि वहां पे देख रेख करना, पूरे प्रोजेक्ट में कितना कोयला कितना निकल रहा है, कितनी गाड़ियां से निकल रहा है, तमाम चीजों का देख रेख करना। लेकिन ये लोग का अपना काम जो है वह खूबी मतलब कह सकते हैं कि एकदम ये लोग जो जो काम इन लोगों को मिला गया था जस्ट उसके विपरीत ये लोग काम करते हैं। इन लोगों जो मतलब रखा गया है कि आप लोग आंख
विकास, हमने पिछले एपिसोड में भी चर्चा किया था कि देखिए इन कंपनियों को ठेका मिला है कि गंतव्य जो उनका सही गंतव्य है कोयले का वहां पहुंचाया जाए ताकि रोजगार को बढ़ावा मिले और उद्योग को भी बढ़ावा मिले। लेकिन ये कंपनियां क्या कर रही हैं, जाना होता है कहीं और, कोयला भेजा जा रहा है कहीं और। और सबसे बड़ी आश्चर्यचकित करने वाली बात यह है कि ये गाड़ियां नहीं जा रही हैं गंतव्य पर, इसका सूद लेने वाला कोई नहीं है। कोयले को जहां भेजना था, ये कोयले जहां जाने थे वहां नहीं पहुंच रहे, लेकिन फिर भी कोई सवाल नहीं उठा रहा। कोयला पहुंच कहां रहा है? कोयला पहुंच रहा है डेहरी मंडी में, कोयला पहुंच रहा है बनारस के मंडी में। कोयला जाना कहां था? कोयला जाना था बोकारो, कोयला जाना था दुर्गापुर, कोयला जाना था रामगढ़। लेकिन आप ये समझाइए कि अब इतने बड़े पैमाने पर कोयला वहां पहुंच नहीं रहा है तो क्या निम्न स्तर का कोयला वहां पहुंचाया जा रहा? हार्ड कॉक सॉफ्ट कॉक जो था उसको पहुंचाना था रामगढ़ बोकारो, क्या वो बनारस की मंडियां में जा रही हैं?
आयुष देखिए, पहले तो हम ये साफ कर दे दर्शकों को कि जब linkage होती है ना तो उसमें आर ओ एम कोयला हो या फिर स्टीम हो या फिर फुल स्टीम हो, होता क्या है कि हमारा जो है हम हमारा डिमांड है आर ओ एम का, लेकिन उसके जगह पर फुल स्टीम को लोड करके उसको भेजना रहता है गंतव्य स्थान पे। यानी कि अगर उसको भेजना है हमको रामगढ़ तो उसको क्या करते हैं कि अलग उसी पेपर पे वहां से निकलता है, जो चालान वहां से बनता है वो फुल आर ओ एम का निकलता है, लेकिन उसमें लोड रहता है स्टीम, फुल स्टीम कोयला लोड रहता है, उसको भेजना रहता है रामगढ़, वो चला जाता है आपका डेहरी, वो चला जाता है बनारस। ये तमाम देखिए जो खेले खेल जो चल रहा है अवैध कोयला का आयुष, इसमें हम बता दें आपको कि ना सिर्फ सी I S F या फिर बॉर्डर सिक्योरिटी पुलिस, ये सिर्फ ये लोग दोषी नहीं है, ये इसमें सबसे ज्यादा दोषी इन, इन, इन लोगों से भी ज्यादा दोषी वो कोयला भवन के अधिकारी हैं जो अपने वहां पर वो अपने अधिकारी को तैनात करके रखें, वो सी I S F को भी तैनात करके रखें कि वहां पर कोयला का निरीक्षण मतलब आ, क्या सुरक्षा दे कि किसी तरह से अवैध कारोबार ना हो। लेकिन ये लोग जो है आंख में पट्टी बांध करके कह सक रहे हैं कि ये लोग कंबल ओढ़ करके घी पी रहे हैं और ये लोग सब कुछ जानते हुए भी ये लोग चुप चुप्पी साधे हुए हैं, और सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि इनके जो इनके तनख्वाह आते हैं उनसे शायद इनका घर पूरा नहीं चल पाता होगा, इनका उससे पेट नहीं भर पाता होगा।
देखिए आप जो कह रहे हैं विकास, बिल्कुल शत प्रतिशत हमें लगता है कि यह सही है, क्योंकि कर्ण कार्बन प्राइवेट लिमिटेड जो है, Karna carbon company private limited हो या फिर अलका इस्पात प्राइवेट लिमिटेड हो, इन जैसे और भी कंपनियां हैं, ये अवैध खेल कर रहे हैं। इन्हें भी पता है ये अवैध खेल कर रहे हैं, जिन्हें देख रेख करना था उन्हें भी पता है कि अवैध खेल कर रहे हैं, लेकिन अवैध इनके अवैध खेल से उनका घर चल रहा है। देखिए घर चल रहा है कहना गलत होगा, माफ कीजिएगा, ये अपने शौक को पूरा कर रहे हैं राजस्व का नुकसान करवाकर, ये अपने शौक को पूरा कर रहे हैं क, आ, सरकार के आंखों में, जनता के आंखों में धूल झोंक कर। अब सवाल ये उठता है कि सरकारी बाबू जो हैं, क्या उनके नजर इस पर नहीं पड़े हैं? क्या जो मंत्री हैं उनकी नजर इस पर नहीं पड़ी है? और अगर नहीं पड़ी है तो हम नजर आकर्षित करना चाहेंगे, आकृष्ट करना चाहेंगे एक नजर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का, कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी का और साथ ही साथ पी एम नरेंद्र मोदी का भी, क्योंकि यह घोटाला कोई छोटा मोटा घोटाला नहीं है, यह अरबों का खरबों का घोटाला होने वाला। कई सालों से नियमों को ताक पर रखकर ये कोयला भवन में जो बैठे अधिकारी हैं खुद की जेबें गर्म कर रहे हैं और ये Karn carbon private limited company जैस, जैसी कंपनियां, अलका इस्पात प्राइवेट लिमिटेड जैसी कंपनियां और साथ ही साथ और भी नाम है, Pioneer Carbonisation private limited, P D K J, Commerce Co private limited जैसी कंपनियों को ये अपने कंधे के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। बी सी सी एल के अधिकारी हों या कोयला भवन के अधिकारी हों, ये क्या कर रहे हैं कि इनके कंधे पर बंदूक चला रहे हैं। और इनके कंधे पर बंदूक चलाने का मतलब ये नहीं है कि ये बिल्कुल साफ है, ये दूध के धुले हैं, सारा खेल यही कर रहे हैं। लेकिन क्या है, सपोर्ट कोयला भवन के अधिकारियों का है, इनको कोयला भवन के अधिकारियों का सपोर्ट मिला, साथ ही साथ रास्ते में सी I S F का सपोर्ट मिल जाता है। सोने पे सुहागा यह है कि बॉर्डर का पार कराने के लिए गाड़ियों को मिल जाता है किसका सुविधा, वो है बॉर्डर सिक्योरिटी पुलिस का। कोई कागज चेक करने वाला नहीं है, किसी गाड़ी में जी पी एस नहीं लगी हुई है, किसी भी गाड़ी का ई वे चालान हमको नहीं लगता है कि सही रूप से है कि अपने निर्धारित समय पर वो गाड़ियां समय पर पहुंच रही हैं, गंतव्य पर पहुंच रही हैं या नहीं, ये देखने वाला कोई नहीं है, क्योंकि सब पैसा बटोरने में लगे हैं। विकास
बिल्कुल आयुष, सही कहा आपने कि देखिए एक छोटे तत्व से लेकर के एक बड़े अधिकारी तक इसमें का खेल चल रहा है। सभी का एक हिस्सा बंधा हुआ है, सभी का एक पैकेज बंधा हुआ है और शायद यही वजह है कि शायद इसकी मॉनिटरिंग सही से होनी चाहिए थी, वो मॉनिटरिंग नहीं हो पा रही है। और यही वजह है कि आज इससे पहले जो कि जो कोयला भवन अपना पीठ थपथपा रही थी कि हमने इतना इतना का नुकसान हुआ है, इस बार जो हम लोग प्रोडक्शन इतना किए, ये जो रिपोर्ट कार्ड जारी करते हैं। और यही वजह है कि बी सी सी एल जो है अपने इन कारणों के वजह से कि जो कोयला उत्पादन होकर के सही जगह पर जानी चाहिए थे, उसका सिर्फ कालाबाजारी हो रहा है, उसका कोयला चोरी हो रहा है और उसको रामगढ़ और बोकारो के जगह डेहरी और बनारस के मंडियों में खपाया जा रहा है। और यही वजह है कि बी सी सी एल आए दिन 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 प्रतिदिन घाटे पे जा रही है और इसको देखने वाला कोई नहीं है। जिनके ऊपर बी सी सी एल को नई मुकाम देने की जिम्मेवारी है वो भी इसमें संलिप्त हैं। और यही वजह है कि आज कोयला भवन के अधिकारी को कोई फर्क नहीं पड़ता है कि बी सी सी एल कहां जा रही हो, बी सी सी एल का कोयला का लूट मट रहा मचा हो, कोई मतलब नहीं है। बस इनकी अपनी जेबें गर्म होनी चाहिए, इनके अपने शौक पूरे होने चाहिए, उसके लिए चाहे जो भी करना पड़े करेंगे और कर भी रहे हैं, ये कर भी रहे हैं आयुष। क्योंकि अगर ये नहीं, अगर ये अगर जानते हुए भी अगर नहीं कुछ कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि इनकी संलिप्तता को वो दर्शाती है कि किस तरह से यहाँ पे कोयले का linkage कोयले के नाम पर यहाँ पर लूट मची हुई है और किस तरीके से रामगढ़, बोकारो और दुर्गापुर के जगह डेहरी, बनारस और यू पी में, यू पी के कोयला मंडियों में।
जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये अरबों का घोटाला हो रहा है, इस पर किसी की नजर नहीं है। अचानक जब सारा सच उजागर होगा तो कहेंगे ओ ऐसे हो रहा था, आश्चर्यचकित हो जाएंगे कि वो ये घोटाला ऐसे हो रहा था। ये कंपनियां जो कर्ण कार्बन प्राइवेट लिमिटेड है, अलका इस्पात प्राइवेट लिमिटेड है, पायनियर कार्बनाइजेशन प्राइवेट लिमिटेड है, P D K J commerce को प्राइवेट लिमिटेड है, ये कंपनियां तो अवैध खेला कर ही रहे हैं। ये जिन्हें इन्हें कोयला कहीं और भेजना था, जो उच्च क्वालिटी का कोयला था, हार्ड कोक हो, सॉफ्ट कोक हो, पोड़ा हो, इसे कहीं और भेजना था, लेकिन ये कहीं और जा रहा है। आर ओ एम कोयला के जगह पर स्टीम कोयला भेजा जा रहा है, जबकि उसका डी ओ नहीं होता है। हम अपने दर्शकों को बताना चाहेंगे, हम उन कोयला भवन के अधिकारियों को, बी सी सी एल के अधिकारियों को, सी I S F के लोगों को और पुलिस वालों को जो बॉर्डर पर गाड़ियां पार करा रहे हैं, उनको यह बोलना चाहेंगे कि शर्म कीजिए, शर्म कीजिए। और अगली कड़ी में जब हम लौटेंगे तो हम खुलासा करेंगे कि किस linkage भट्टों को कितना कोयला आवंटित है। साथ ही यह भी खुलासा करेंगे कि सब्सिडी दर पर दिया जाने वाला कोयला कहां कहां भेजा जा रहा है। आपको दिखाएंगे कि किस तरह से जो गाड़ियां कोयलियरी से लोड हुई वो डुमरी टोल, बरही टोल और आमस टोल क्रॉस करते हुए मंडियों में अवैध रूप से जा रही हैं, जबकि इन्हें अपने linkage धारकों के यहां जाना था। और भी ऐसा बहुत सारा खुलासा करेंगे, वो भी प्रमाण के साथ, जिससे यह साबित हो जाएगा कि कैसे सरकार को चूना लगाया जा रहा है। आपको यह भी बता देंगे कि कुछ linkage कंपनियां ऐसी भी हैं जो सिर्फ कागजों पर है, मतलब शेल कंपनियां हैं। कंपनियां बनी हैं कोयला घोटाला करने के लिए, कंपनियां बनी हैं अवैध रूप से कोयला बेचे जाने के लिए। हम क्यों बोल रहे थे कि अधिकारी आप शर्म कीजिए, राजस्व का नुकसान हो रहा है। राजस्व का नुकसान मतलब जनता का नुकसान। जो प्रॉफिट उस पैसे से जनता को पहुंचनी थी वो नहीं पहुंच रही। अगली कड़ी में हम बहुत सारा खुलासा करेंगे और तब आप जैसे अधिकारी ये मत कहिएगा कि हमारा नाम क्यों लिया जा रहा है, क्योंकि पहले भी हम चेता चुके हैं, इस बार भी हम आपको बता रहे हैं, आगाह कर रहे हैं कि जो कर रहे हैं आप इसको रोक दीजिए, क्योंकि जिस थाली में खाते हैं उसमें छेद बिल्कुल नहीं करते हैं। फिलहाल इस खास पेशकश में इतना ही। देश, दुनिया और राज्य की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए टीवी पैंतालीस। नमस्कार।